Hi friends, welcome to my YouTube channel. Kachori तो आपने बहुत खाई होगी, लेकिन चावल के आटे और मटर से बनी हुई इस तरह की कचौड़ी आपने शायद ही खाया होगा। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगा। बच्चे हो या बड़े, सब मांग मांग के खाएँगे। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई गर्म हो गई है तो हम इसमें दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तो ये देखिए तेल गर्म हो गया तो हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। अब हम इसमें दो से तीन हरी मिर्च डालेंगे काट के, एक कटा हुआ प्याज डालेंगे और हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसे चलाते हुए एक मिनट के लिए फ्राई कर लीजिए। तो देख सकते हैं प्याज को हमने एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए। अब हम इसमें एक कटोरी मटर डालेंगे। तो अभी मटर का सीजन चल रहा है ना, तो इस रेसिपी को मटर से बना रहे हैं। तो इसे प्याज के साथ हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें दो कटे हुए आलू डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू के छिलके को उतार लिया है और इसे अच्छे से धो के इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे हम मटर के साथ मिक्स कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमने इसे मटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे मैं कुछ सेकंड के लिए फ्राई करना है ताकि हल्दी का जो है कच्चापन है ना वो निकल जाए। यहाँ पे हमने दो चम्मच के करीब पानी लिया है, बहुत ही ज़्यादा पानी नहीं लेंगे। जब हम इसे पकाएंगे ना तो ये चिपके ना, इसीलिए हमने दो चम्मच के करीब पानी डाला है। अब हम इसे ढक देंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि मटर और आलू अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो देख सकते हैं हमने इसे चार से पाँच मिनट के करीब पका लिया है और ये बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो देख सकते हैं आलू अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे मैश करेंगे। अगर आपके पास मैशर हो तो आप उससे मैश कर सकते हैं या फिर कोई ग्लास ले लीजिए और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। तो देख सकते हैं हमने इसे मैश कर लिया है। तो अब हम इसमें खूब सारा कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो धनिया पत्ती से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। तो अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। तो आधा चम्मच हमने यहाँ पे गरम मसाला लिया है। इसे मिक्स करके हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पे हमने कुछ सेकंड के लिए इसे फ्राई कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमने फिर से कढ़ाई में एक चम्मच के करीब तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। हम क्या करेंगे, इसमें डेढ़ कटोरी के करीब पानी डालेंगे। तो अब हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक हमने स्टफिंग में भी डाला है, तो इस हिसाब से नमक डालिए। इसे मिक्स कर लेते हैं और इसमें हम हल्का सा उबाल आने देंगे। तो देख सकते हैं उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें एक कटोरी चावल का आटा डालेंगे। तो ध्यान रहे, एक कटोरी चावल के आटे में डेढ़ कटोरी में पानी डालना है। चावल का आटा डालने के बाद तुरंत इसे मिलाते जाएँ, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएगा। तो इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो मीडियम आंच पर इसे चलाते रहे। बहुत ही जल्दी ही पानी को सोख कर लेगा चावल का आटा। तो देख सकते हैं पानी को चावल के आटे ने सोख कर लिया है और ये डो के फॉर्म में भी आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। लेकिन गैस करने के बाद भी हमें इसे कुछ सेकंड के लिए चलाना है, नहीं तो ये चिपक जाएगा, क्योंकि कढ़ाई जो है ना वो गर्म रहती है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो देख सकते हैं चावल का आटा ठंडा हो गया है। बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस उतना ठंडा करना है कि हम इसे हाथों से छू सके। और हल्का सा हाथों में तेल लगाएँगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हमने सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी लोई तोड़ेंगे और इसे सबसे पहले हम हाथों से गोल कर लेते हैं। तो इसे दोनों हाथों से पहले गोल कर लीजिए। तो इसे हमें कचौड़ी बनाना है। तो जैसे कचौड़ी बनाते हैं ना, बस वैसे ही हमें इसे बनाना है। अब हम इसमें एक से दो चम्मच स्टफिंग भरेंगे। तो बीच में ऐसे दो चम्मच स्टफिंग रखिए और फिर हम इसे बंद कर देते हैं। तो इसे अच्छे से बंद कर दें ताकि स्टफिंग निकले ना। और फिर इसे हाथों से हल्का सा चपटा कर देंगे। तो देख सकते हैं कचौड़ी बनके तैयार है। तो इसी तरह से हमें सारे कचौड़ी बना के तैयार कर लेना है। तो इसे हाथों से अच्छे से चिकना कर दें। तो देख सकते हैं हमने बहुत सारा कचौड़ी बना के तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल गर्म है, तेल अच्छा सा गर्म होना चाहिए। अब हम इसमें एक एक करके कचौड़ी डालेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो तभी कचौड़ी डालें, नहीं तो ये टूट जाएगी। और एक साइड से पहले हम दो से तीन मिनट तक इसे मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। तो देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो गया है। तो एक बार हम इसे पलट देते हैं और पलट के हम दूसरी साइड से भी ऐसी दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे।
तो इसे हमें ऐसे एक से दो बार पलट पलट के फ्राई कर लेना है। तो देख सकते हैं इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, कचौड़ी को निकाल लेते हैं। तो इसे प्लेट में निकाल लीजिए। तो सारे कचौड़ी को एक एक करके हम प्लेट में निकाल लेते हैं। और बचे हुए कचौड़ी को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो गर्मा गर्म chawal ke aate ki kachori बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।